हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ angular contact bearing के बारे में। तो जैसे कि आप बेयरिंग पे देख रहे होंगे we mark, तो we mark से आप आसानी से समझ जाते हैं कि ये bearing angular contact bearing है। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बेयरिंग के ऊपर नंबर लिखा हुआ है वो है forty T A C ninety. तो 40 का मतलब I D होता है और ए सी मतलब कि ये angular contact bearing है, वहीं पे 90 का मतलब कि ये ओ डी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब मैंने इसी बेयरिंग का कट सेक्शन काट दिया है, मैंने बेयरिंग को काट दिया बीच से। तो आप देख सकते हैं आईडी और ओडी किस तरीके से दिख रही हैं। यहाँ पे आपको एक तरफ से आईडी का एक फेस चौड़ा दिख रहा है, एक, एक फेस यहाँ पे आपको कंपैरेटिवली पतला दिख रहा है। यहाँ पे नॉर्मली ball bearing को अगर आप देखेंगे तो ball bearing में ये स्ट्रेट होता है, डीप ग्रूव ball bearing के अंदर। यहाँ पे आपको जो बॉल में कोई एंगल नहीं दिखेगा, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि angular contact bearing के अंदर जो बॉल है हमारी वो एंगल पे है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको खोल के दिखाऊं तो इस तरीके से यहाँ पे इसकी प्रोफाइल में, आईडी की प्रोफाइल में भी एंगल बना रहता है, उसी से यहाँ पे एंगल मिलता है बॉल को angular contact bearing के अंदर, इसीलिए इसको angular contact bearing बोलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं केज डिफरेंट टाइप के होते हैं और केज का जो काम होता है वो बॉल को इक्वी डिस्टेंस पे रखने के लिए होता है। अगर केज नहीं होगा तो बॉल सारी एक दूसरे से मिल जाएंगी या फिर इक्वली डिस्टेंस नहीं रहेंगी। तो केज डिफरेंट मटेरियल के होते हैं, स्टील के होते हैं और यहाँ पे पॉलीमर के भी होते हैं। तो यहाँ पे जो केज है वो पॉलीमर का है। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस तरीके से केज बीच में यहाँ पे बॉल्स को इक्वी डिस्टेंस रखता है और यहाँ पे आईडी हमारी उसके बाद फिट हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर ध्यान से आप देखेंगे तो बॉल जो है वो एक पर्टिकुलर एंगल पे यहाँ पे लोडेड हो रही है। नॉर्मली अगर आप ball bearing का कट सेक्शन काटेंगे तो ये बॉल जो एक्सिस दिखेगी बॉल की वो बिल्कुल आपको शाफ्ट के परपेंडिकुलर दिखेगी, बट यहाँ पर आपको एक एंगल में दिख रही होगी बॉल। मैं और इसको बेहतर तरीके से आपको समझाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, एक तो मैंने एक्सिस से गुजारा है, एक जो लाइन है और दूसरी को परपेंडिकुलर खींचा है बिल्कुल शाफ्ट के परपेंडिकुलर। तो जो एंगल यहाँ पे बनता है दोस्तों, इसी को हम कॉन्टैक्ट एंगल बोलते हैं angular contact bearing के अंदर। इसको मैं अगर और बेहतर तरीके से समझाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अगर मैं इसको बनाऊं तो यहाँ पे we type का एक मार्क बनेगा। एक जो है ऊपर वाली बॉल के बीच से होता हुआ गुजरेगा और एक नीचे वाली, जो आपको नीचे वाली बॉल दिख रही है, तो इस तरीके से we mark बनेगा। साथ में कॉन्टैक्ट एंगल मैंने आपको बताया कि क्या होता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, अगर ये बेयरिंग की एक्सिस है जो बीच वाली रेखा मैंने खींची हुई है और बॉल इस तरीके से नॉर्मली अगर परपेंडिकुलर है उस लाइन के, जो एक्सियल लाइन मैंने खींची हुई है, अगर बॉलें बिल्कुल परपेंडिकुलर हैं तो वो केवल रेडियल लोड ही ले सकती है। लेकिन वहीं अगर ये बॉलें अगर कोई एंगल में है पर्टिकुलर और कॉन्टैक्ट एंगल बना रही हैं तो ये दोस्तों दोनों टाइप के लोड लेने की कैपेसिटी रखती है। ये एक्सियल लोड भी ले सकती है और रेडियल लोड भी ले सकती है। आगे मैं समझाऊंगा कि किस तरीके से ये लोड लेती है।
तो यही दोस्तों जो मैंने we mark अभी आपको नीचे बताया था बना के, तो वही we mark actually bearing के ओडी पे भी अवेलेबल रहता है। तो आप इसे समझ सकते हैं कि जो बेयरिंग का फेस है वो जहाँ पे ये मुंह बंद हो रहा है उस तरफ को फेस होता है। ये देखिए इस तरीके का मार्क जहाँ पे आपको दिखेगा तो वी जहाँ पे नोच बंद हो रही है वो फेस होता है उस साइड को, और दूसरे हिस्सा जो होता है वो बेयरिंग का बैक होता है। अगर मैं बेयरिंग के अरेंजमेंट की बात करूं तो यहाँ पे देखिए अगर दो बेयरिंग में लगाता हूँ और वो इस तरीके से फेस से फेस उसका मिलता है तो वो बेयरिंग का जो अरेंजमेंट होता है उसको हम फेस टू फेस अरेंजमेंट कहते हैं। वहीं अगर बैक टू बैक की बात करें तो वहाँ पे जो दो बेयरिंग का अरेंजमेंट होगा वो बैक टू बैक होगा, मतलब कि एक बेयरिंग का बैक दूसरी बेयरिंग के बैक से अटैच रहेगा। तो नॉर्मली बैक टू बैक जो होती हैं वो रिजिडिटी ज़्यादा करने के लिए होती हैं कहीं भी एक्सिस में, और फेस टू फेस जो यूज़ होती है वो नॉर्मली थोड़ा सा रिजिडिटी कम रहने के लिए होती है, मतलब कि आपका फ्लोटिंग वहाँ पे ज़्यादा रहेगा। तो नॉर्मली फेस टू फेस को डीएफ करके भी बोला जाता है और बैक टू बैक को डीबी करके बोला जाता है। और वहीं तीसरा अरेंजमेंट जो होता है वो टेंडम अरेंजमेंट होता है। जब अगर आप दोनों एंगुलर contact bearing को वन बाय वन रख देते हैं, यानी कि एक का फेस दूसरे के बैक से टच होगा, तो वहाँ पे जो बेयरिंग का अरेंजमेंट होता है वो टेंडम होता है। टेंडम अरेंजमेंट इसलिए किया जाता है कि वन पर्टिकुलर डायरेक्शन में अगर आपको लोड की कैपेसिटी को बढ़ाना है, लोड टेकिंग कैपेसिटी को बढ़ाना है, तो वहाँ पे टेंडम अरेंजमेंट यूज़ किया जाता है। अगर आप यहाँ पे अगर आप देखिए फोर्स किस तरीके से डिवाइड होती है एंगुलर contact bearing के अंदर, तो आपको पता है अगर मैं इस बेयरिंग को इस तरीके से रख दूं तो जो शाफ्ट के आ, मतलब कि अगर ये बेयरिंग के जो सेंटर से होते हुए लाइन गुजरेगी, मतलब एक्सियली जो लाइन गुजरेगी वो वहाँ को जो एक्सियल फोर्सेस लगते हैं, और जो परपेंडिकुलर जो भी रहेगी, मतलब कि जब बेयरिंग का ज़्यादातर रोटेशन जो होगा तो वहाँ पे जो फोर्सेस डेवलप होगी वो रेडियल लोड डेवलप होते हैं बेयरिंग के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। अगर दोस्तों मैं ball bearing के रिस्पेक्ट में समझाऊं तो ball bearing में जो बॉल होती है वो डायरेक्टली परपेंडिकुलर होती है एक्सियल के। तो यहाँ पे बॉल आपको दिख रही होगी, इस तरीके से ball bearing होती है। तो यहाँ पे ये केवल रेडियल लोड ही ले सकती है क्योंकि यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट एंगल नहीं है। अब बात करें दोस्तों एंगुलर contact bearing की, तो वहाँ पे जो बॉल होती है वो पर्टिकुलर एक एंगल पे होती है जिसको हम कॉन्टैक्ट एंगल बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कुछ कॉन्टैक्ट एंगल है यहाँ पे जो कि वर्टिकल से जो भी एंगल बनता है जो बॉल की एक्सिस का। तो यहाँ पे अगर आप फोर्स को डिवाइड करें तो दोस्तों अगर कोई फोर्स एंगुलर contact bearing में लग रही है तो उसके दो फैक्टर होते हैं। जो एक्सियल फोर्स की तरफ हो जाएगा वो होता है एफ साइन थीटा, और रेडियल वाला जो फैक्टर होता है वो होता है एफ कॉस थीटा, मतलब जो भी हमारा फोर्स लगेगा उसमें कॉस थीटा और साइन थीटा फैक्टर से मल्टीप्लाई हो जाती है।
अब मैं समझाता हूँ आपको, अगर कॉन्टैक्ट एंगल हमारा 45 डिग्री से सपोज कम है तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, अगर 45 डिग्री के बराबर है तो जो बेयरिंग होगी वो जितना रेडियल लोड ले सकती है उतना ही एक्सियल लोड लेगी, क्योंकि यहाँ पे sine theta equal to cos theta हो जाता है। तो वहीं थीटा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन 45 होती है तो उस कंडीशन में हमारा 45 से ऊपर जाने में हमारा साइन थीटा की वैल्यू तो बढ़ेगी, लेकिन कॉस थीटा कम हो जाएगा। इसलिए वहाँ पे जो एक्सियल लोड टेकिंग कैपेसिटी होगी वो ज़्यादा हो जाएगी रेडियल लोड टेकिंग कैपेसिटी से। वहीं मैं बात करूं, अगर कॉन्टैक्ट एंगल लेस देन 45 होगा तो वहाँ पे जो कॉस थीटा की वैल्यू होगी वो ज़्यादा हो जाएगी साइन थीटा से, इसलिए हमारा जो लोड टेकिंग कैपेसिटी जो रेडियल डायरेक्शन में ज़्यादा होगी एक्सियल लोड टेकिंग कैपेसिटी के कंपेयर में। तो अभी मैं बॉल स्क्रू की बात करूं दोस्तों, तो बॉल स्क्रू की असेंबली में जो भी एंगुलर contact bearing use होती हैं वो नॉर्मली हायर कॉन्टैक्ट एंगल की यूज़ होती हैं, अराउंड 45 टू 60, because वहाँ पे जो एक्सियल लोड होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। वहीं स्पिंडल असेंबली की बात करूँ जो V M C H M C में लगते हैं, ड्यू टू हाई आरपीएम वहाँ पे हमें ज़रूरत होती है हाई रेडियल फोर्सेस झेलने के लिए, तो वहाँ पे हमारे जो कॉन्टैक्ट एंगल होते हैं वो five degree to twenty five degree वहाँ पे यूज़ करते हैं। तो ये आप समझ लीजिए जहाँ पे भी रोटेशन वहाँ पे ज़्यादा रहेगा और लोडेड कम रहेंगे, टूल लोडेड जो टूल लोड होता है वो कम रहेगा, तो वहाँ पे हम कम कॉन्टैक्ट एंगल की बेयरिंग यूज़ करेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि एंगुलर contact bearing के अंदर किस तरीके का हमारे एंगल्स रहते हैं बॉल के, कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे एंगुलर contact bearing को और
एडिटिंग कर ले फिर मिल जाएँगे।
मेरे को भेज देना खाली।
कैसे इसमें अरेंजमेंट होते हैं बेयरिंग के और किसका क्या रोल होता है।
हम्म?
मैं आपका खरीदने वाला हूँ।
तो दोस्तों अगर कोई भी डाउट इसमें है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे लेके आऊँगा कुछ ऐसे ही वीडियो, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तो बनेगा स्किल इंडिया।
एडिटिंग कर।